ओके स्टुडेंट्स हम कन्वेक्स लेंस का यू वर्सिस वी ग्राफ पढ़ेंगे किसका कन्वेक्स लेंस का वेटा ठीक है हमें पता है अब्जेक्ट 1,2,3,4,5,6 रीजन में रखने पर इमेज डिफरेंट डिफरेंट जगा पर बनती है वेटा सबसे पहले हम डिसकस करते है जब हमने अब्जेक्ट को रखा कहा पर 0 से f के बीच में माइनस f के बीच में है ना 0 से माइनस f के बीच में तो बेटा हम बहुच्छे जानते है कि 1 upon v minus 1 upon u equal to 1 upon f है तो fu upon f plus u v आजेगा तो u की value 0 डाने पर v की value 0 है यहनि अगर अब्जेक्ट को यहां रखों तो image कहा बनत होगता है ठीक है नो प्रोलम अब जैसे जैसे मैं object को इधर रखता जाओंगा इधर रखता जाओंगा 0 से अलका साकर बढ़ाओंगा इतर ठीक है तो image कहीं इधर बनेगी थोड़ा और आगे करूँगा तो image second region में जाएगी थोड़ा और आगे करूँगा तो image third region में जीरो से लेकर minus infinite तक जीरो से लेकर कहा तक minus infinite तक वही मैंने समझाया कि object की value 0 से minus f टर अगता ही image कहा धान लगती है 0 से लेकर minus infinite तक ठीक है अब हमने discuss किया उटा कि जब हमने object को क्या रखा वेटा प्लस f और प्लस 2 ध की इसमया नहीं 4 5 6 region की बात कर रहे है na 4 5 6 region के हम इस region की बात कर चुक है आफ सी जन की बात करते हैं ठीक है बैटा तो आप जैट को रखा 45-6 रिजीए है निय 중요ascope यूक्ट लोकल tunnels will belong तिटी गण अबुर टो वन моя थो वो न रे इमेजे बन रहे है जब हमने 5 रीजन में रखां, तब भी 4 रेजन में इमेज़ बन रहली है, जब हमने 6 रीजन में रखां, तब भी 4 रेजन में तो इमेज कहीं आए ऑपजेक्ट इहां गया तो इमेज कहीं आए-पजेक्ट इस जाती जिरो से लेकर प्लस है तो एक ब्रांच आ गए इस ग्राफ की इस करती आ गई यह ब्रांच आ गई जहां पर यह line और यह line क्या है इस graph का asymptote है क्या है asymptote asymptote हुने पहले ही बताया है asymptote क्या होता है बेटा asymptote होता है जहाँ पर curve को curve पर tangent कहाँ पर इविट करें infinity पर ठीक है no problem अब हम ढालते है बेटा u की value ढालते है minus 2f क्या डालते है minus 2f और v की डालते है 2f तो 1 upon 2f और minus u के डालते है minus 1 upon 2f तो यह satisfy कर रहा है इसको 1 upon f को तो यह ग्राफ हमारा ग्राफ minus 2f,2f से पास होगा minus 2f,2f से क्या होगा ग्राफ पास होगा तो हमने तीन रिजन भी डिस्कस कर लिए ठीक है वेटा, अब हम डिस्कस करते है वेटा, जब मैंने object की value डाली minus 2f से बड़ी, negative में है तो यहनी minus 2f से इदर यानी हमने रखा region रखा हमारा third, तो object की जब third region में रखा, तो image कहा बन रही है वेटा image बन रही है f or 2f के बीच में, कहा बन रही है, f or 2f के बीच में है ठीक है तो V की value f or 2f के बीच में है ठीक है, जब मैंने object को क्या रखा वेटा object को रखा minus infinity से कहां तक minus 2f पर रखा, और minus 2f पर कहा बन बनने लगी, 2f पर बनने लगी जैसे ही हमने minus 2f रखा, कहां बनने लगी विटा? 2f पे बनने लगी, ठीक है? और minus 2f से इधर चलता गया, चलता गया, कहां बन रही है विटा? minus 2f से कर मैं negative side चलता रहुआ तो कहां बन रही है? f से 2f के बीच बन रही है, ठीक है? Okay students, ठीक है? अब हम बात करते हैं उपर, यानि जब हमने object को रखा, कहां पे? 2f से f के बीच में, ठीक है न? object को रखा, जब मैंने f और 2f के बीच में, तो जब मैंने f पे रखा, कहां रखा? minus f पे, तो u को रखा minus f, u की value रखा आप minus f, तो minus f रखते ही, v infinity आया, तो plus का infinity आया, यानि u की value, minus f रखते ही, plus का infinity आया, ठीक है बेटा? ठीक है, यानि इस पर आएगी plus का infinity, और इस पर आएगी बेटा, क्या? plus का 2f, यानि इस region से, इस region के बीच में, कहां से कहा जाेगा, मेरा graph? plus infinity से 2F तक आएगा plus infinity से कहा तक आएगा 2F तक आएगा दूसरी प्राच बन गी क्या बन गई इस hyperbola की rectangular hyperbola की दूसरी प्राच बन गी ठीक है तो ये था हमारा concave lens के लिए U versus V graph क्या था ये concave lens के लिए U versus V graph हमें ग्राफ काफी अच्छे से आने चाहिए concave lens के भी convex lens के भी concave mirror के भी convex mirror के भी okay students thank you